नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर मार्केट की information पर। और जैसा कि कल मुहूर्त ट्रेडिंग एक हुआ था, उसके अंदर 195 पॉइंट जो है वो सेंसेक्स अप गया था और ऑल टाइम हाई बनाया उसने। और कल के टाइम पे एक घंटे के लिए ओपन था मुहूर्त ट्रेडिंग। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए लाइव, और ये 724 पर आप हाईलाइट्स देख सकते हैं, क्योंकि मार्केट बंद हो चुका था 715 पे। 615 से 715 जो है मार्केट ओपन हुआ था। और हाईलाइट में देख सकते हैं record closing of high Sensex and Nifty, 22 stocks green में बंद हुए थे। और टॉप गेनर जो थे वो था Sensex gainer, SBI worst loser रहा उसके अंदर में, और सन फार्मा टॉप गेनर रहा। HDFC bank, Infosys, RIL and TCS top Sensex contribution किया इन्होंने, ठीक है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि 163 स्टॉक जंप्स 52 वीक हाई, तो इसका आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट स्टॉक जो है वो अपने हाई लेवल पर दौड़ रहे हैं और रिकॉर्ड हाई बनाते जा रहे हैं अगला भी। और यहाँ पर आप सबसे अच्छी जो न्यूज़ मेरे को लगती है वो है mid cap small cap indices gain. तो यहाँ पर आप देखेंगे तो स्मॉल कैप और मिड कैप जो है वो आउट परफॉर्म कर रहे हैं, अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। और वही निफ्टी 50 से जो बाहर के शेयर हैं वो मिड कैप हैं और स्मॉल कैप हैं। तो मेरा काफ़ी स्टेक है। और अभी म्यूचुअल फंड्स ने क्या किया है, उसके अंदर स्टेक को रोटेट किया, जैसा कि सेबी ने गाइडलाइन दिया है कि आप seven twenty five twenty five twenty five इस सेगमेंट में आप रख सकते हो। तो twenty five small, twenty five mid cap और 25 लार्ज कैप। तो बाकी जो 25 बचा है वो ऑब्वियसली बात है लार्ज कैप में ही डालेंगे म्यूचुअल फंड। तो जो यहाँ पर जो बेसिकली 90% हुआ करता था वो शिफ्ट होकर क्या हो गया है, 40% यहाँ चला गया है इस सेगमेंट में। तो ये आउट परफॉर्म करने स्टार्ट कर चुके हैं। मेन मुद्दे पर आता है रिलायंस शेयर की मैं बात करने वाला था। रिलायंस का जो शेयर है वो देखिए आप 2000 के लेवल पर वापस आ चुका है। आप देखिए यहाँ पे कंसोलिडेशन चल रहा है, यहाँ पर कंसोलिडेशन चल रहा है 2000 का। एक मंथ के चार्ट की मैं आपको और बात बताता हूँ। देखिए यहाँ पर वापस 2000 का कंसोलिडेशन था, यहाँ पर एक कप एंड हैंडल चार्ट बन रहा है जो कि इंडिकेशन देता है हमें कि जो स्टॉक प्राइस है वो यहाँ से ऊपर जाने वाला है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू चार्ट मैं आपको बताता जा रहा हूँ। और रिलायंस के अंदर जो सबसे बेहतरीन जो latest news है वो ये है और वो जाएगा। और आज ही ये न्यूज़ आई है कि रिलायंस रिटेल वेंचर ने जो किया है वो urban ladder के अंदर 182.12 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, 96% स्टेक खरीद लिया है। बाकी 4% स्टेक या पूरी तरीके की जो भी डील है वो दिसंबर 2023 तक कंप्लीट कर ली जाएगी। जैसा कि मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं 182.12 one two crore ninety six percent share holding जो है रिलायंस ने एक्वायर कर ली है। And rest of the part जो है वो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के अंदर में जो है रिलायंस ले लेगा, ऐसा डील हुआ है। तो जिन लोगों के पास रिलायंस पैक के पैसे नहीं है, मतलब रिलायंस का शेयर खरीदने के लिए पैसे नहीं है, उनको लगता है कि रिलायंस बहुत ही हाई शेयर है, भाई दो हज़ार रुपये में डाल नहीं सकता, काश हज़ार रुपये का होता, तो आपके लिए खुशखबरी है उसके लिए भी। आपके सामने रिलायंस का P P E dot E one जो है एक राइट इशू आया था, अगर आपको ध्यान हो, और रिलायंस ने कहा था मैं पंद्रह की बजाय एक शेयर दूंगा राइट इशू के अंदर में, तो वही राइट इशू आपके लिए ओपन है और वो स्टॉक जो है वो आपको मिल रहा है कितना, वन वन थ्री फोर के अंदर में आपको जो है वो मिल रहा है फिलहाल रिलायंस का। और 52 वीक जो है हाई इसने भी बनाया पंद्रह सौ रुपये के लेवल तक का, तो स्टिल आपको तीन सौ रुपये या साढ़े तीन सौ रुपये का मार्जिन स्टिल आपको डाउन में मिल रहा है। और लो ये जाके आया था साढ़े छः सौ के आसपास में। मार्केट कैप अगर आप इसका देखें तो सैंतालीस हज़ार छः सौ करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि इसके अंदर में कोई आपको शंका देखने को मिले। अगर रिलायंस का शेयर देखिए यहाँ यूं चलेगा ना तो ये शेयर भी यूं ही चलेगा, रिलायंस का शेयर यूं चलेगा तो ये शेयर भी यूं ही चलेगा। तो अगर आपको स्मॉल अमाउंट के अंदर में डबल बेनिफिट चाहिए ना, रिलायंस के शेयर की जगह आप रिलायंस पी पी ई वन के अंदर भी आप पैसा डाल सकते हैं, जिन लोगों के पास अफोर्डेबल नहीं है रिलायंस, या फिर जो अपने शेयर को डबल तरीके से प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो वो रिलायंस में ही रहकर रिलायंस के ही शेयर को खरीद सकते हैं इस तरीके से। तो गाइज़ ये था एक छोटा सा एक वीडियो जो मैं आपको बताने वाला था कि क्या रिसेंट जो है अपडेट आई है। कप एंड हैंडल चार्ट भी बन चुका है, शेयर ऊपर ही जाएगा, यहाँ से नीचे नहीं जाएगा। और एक और अपॉर्चुनिटी आपके रिलायंस पेड अप कैपिटल में जाने की। और जिन भाइयों के पास स्टिल अभी भी डीमैट एंड trading account नहीं, वो फ्री में डीमैट एंड trading account खोल सकते हैं अप स्टॉक के साथ में। अनलिमिटेड ब्रोकरेज आपको मिलेगा, मनी कंट्रोल प्रो का 2000 का सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा, हज़ार रुपए का आपको जो कोर्स है वो फ्री मिलेगा कि कैसे स्टॉक को बाय करें, कैसे उसकी स्टडी कर सकें, और स्टॉकेज प्रीमियम का हज़ार रुपये का और आपको बेनिफिट मिलेगा। तो आपको जो है बेसिकली पाँच हज़ार रुपये तक के जो बेनिफिट्स हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां जाके आप क्लिक करके आप, आप स्टॉक पर अपना demat and free trading account खोल सकते हैं बिना किसी रुपए के, ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगेगा। और नीचे कमेंट बॉक्स है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें, और please subscribe my channel and hit the bell icon ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके ऐसे ही वीडियोस का। And guys happy Diwali and thank you so much.